हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं हमारे Economics के चैप्टर नंबर 11 को, जिसका नाम है emerging issues in indian economy। यह है इसका पार्ट 2। पार्ट 1 अपलोडेड है, अगर आपने नहीं देखा है please watch it, link in the I button. Now let's get started. तो आज हम पढ़ने वाले हैं इफ़ेक्ट्स ऑफ migration. Migration करने के क्या-क्या इफ़ेक्ट्स होते हैं। जब कोई पर्सन एक प्लेस से दूसरी जगह चला जाता है, वहीं पर परमानेंटली रह जाता है, तो उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। देखिए, सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि इन इफ़ेक्ट्स को पढ़ने से होगा क्या। इन इफ़ेक्ट्स को पढ़ने से ये होगा कि गवर्नमेंट को थोड़ा आइडिया मिल जाता है कि किस तरह से वो migration के रिलेटेड पॉलिसीज़ बनाएं। Migration के दो इफ़ेक्ट्स होते हैं, पहला है पॉजिटिव इफ़ेक्ट, दूसरा है नेगेटिव इफ़ेक्ट। तो सबसे पहले पढ़ते हैं positive effects of migration. Migration के क्या-क्या पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स होते हैं। सबसे पहला है ग्रोथ ऑफ इनकम। कोई भी पर्सन क्यों migration करता है, कोई भी पर्सन क्यों एक जगह से दूसरी जगह जाता है, क्योंकि उसे अपना इनकम बढ़ाना होता है, उसे थोड़ा और पैसा कमाना होता है। तो जब वो पर्सन कहीं और चला जाता है तो वो वहाँ पर जाके पैसे कमाने लगता है। तो जब उसको पैसे मिलने लगते हैं तो वो अपने इनकम का मेजर पोर्शन, यानी कि अपने इनकम का भारी हिस्सा किसको भेज देता है, अपने फैमिली वालों को भेज देता है। मतलब समझ लीजिए, अगर कोई पर्सन गांव से शहर गया, वो 10,000 कमा रहा है, तो मोस्टली चांसेस यही है कि वो 7,000 यानी कि major portion of his income कहाँ भेजेगा, अपने फैमिली वालों को भेजेगा। अब उन पैसों से उसकी फैमिली पे क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा, तो उसकी फैमिली वाले अपनी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं, अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को भी सुधार सकते हैं। इसके अलावा वो लोग क्या करेंगे, एग्रीकल्चर में इन्वेस्ट करेंगे। तो जब एग्रीकल्चर में वो लोग इन्वेस्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है कि एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बढ़ेगा। इसके अलावा एग्रीकल्चरल सेक्टर का प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि migration करने की वजह से इनकम का ग्रोथ होता है। इसके अलावा एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन भी होता है। सेकेंड पॉजिटिव इफेक्ट है contribution towards a faster economic development. Again यही बात आती है, जब भी कोई पर्सन एक कंट्री से दूसरी कंट्री में माइग्रेट कर लेता है, समझ लीजिए कोई इंसान इंडिया से अमेरिका चला जाता है, तो अब वो जब वहाँ पर जाएगा तो वहाँ पर वो पैसे कमाता है, तो अगेन वो अपने इनकम का मेजर पोर्शन कहाँ भेजता है? अपने फैमिली वालों को भेजता है। तो उसके फैमिली वाले क्या करेंगे? अगेन अपने स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को सुधारने की कोशिश करेंगे, बिजनेस में इन्वेस्ट करेंगे, ट्रेडिंग करेंगे, इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्ट करेंगे। तो जब वो लोग बिजनेस में इन्वेस्ट करेंगे, ट्रेडिंग में इन्वेस्ट करेंगे, इंडस्ट्रीज़ में इन्वेस्ट करेंगे, तो हमारे कंट्री के अंदर फॉरेन एक्सचेंज बढ़ेगा। अब ये फॉरेन एक्सचेंज कैसे बढ़ेगा? फॉरेन एक्सचेंज इसलिए बढ़ेगा क्योंकि वो लोग जो पैसे यूज़ कर रहे हैं वो एक्चुअली में आया कहाँ से है? फॉरेन से ही तो आया है। और जब से 1991 के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए हैं तब से तो migration और भी ज़्यादा बढ़ गया है और भी सारे लोग जाके कहाँ पर शिफ्ट हो रहे हैं फॉरेन कंट्रीज़ में। तो उसकी वजह से भी हमारी कंट्री का फॉरेन एक्सचेंज बढ़ता जा रहा है, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत जल्दी हो रहा है। तो ये थे migration के दो पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स। आप अपने टेक्स्ट बुक में ही देखो, migration के दो पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स है, लेकिन नेगेटिव इफ़ेक्ट्स चार है। बोलो, देखते हैं हम negative effects of migration. Migration करने के नेगेटिव इफ़ेक्ट क्या होते हैं? देखो, मोस्टली migration कौन करता है? Migration वही लोग करते हैं जो कम पढ़े लिखे हैं, जो इनएफिशिएंट है, जो एक्सपर्ट नहीं है और जो गरीब है। तो अब भाई वो लेस एजुकेटेड है, गरीब है, उन्हें कुछ आता भी नहीं है, तो वो शहर में जाके क्या करते हैं? मजदूरी करते हैं और उन्हें वहाँ मजदूरी भी बहुत कम मिलती है। तो सबसे पहला नेगेटिव इफ़ेक्ट है अनरेगुलेटेड Urbanisation. जब कम पढ़े लिखे लोग जो इनएफिशिएंट है, अनट्रेंड है, यानी कि जो गांव के लोग हैं, जब वो शहर की तरफ चले जाते हैं तो वो लोग रहते कहाँ हैं? वो लोग रहते हैं शहर के किसी किनारे वाले साइड में, बैकवर्ड इलाके में, क्योंकि उनका शहर में घर तो है नहीं कि जाके रहने लगेंगे। तो मोस्टली वो लोग शहर के किनारे रहते हैं या फिर एकदम पिछले वाले इलाके में रहते हैं। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है? Urbanisation बढ़ रहा है। वो भी कौन से टाइप का Urbanisation बढ़ रहा है? अनकंट्रोल्ड Urbanisation, जिस पर हमारा कोई कंट्रोल्ड नहीं है। बहुत सारे लोग गांव से आते जा रहे हैं शहर की तरफ, आते जा रहे हैं और कहीं पिछले इलाकों में, कहीं किनारे वाले इलाकों में रहते जा रहे हैं, जिसकी वजह से अनकंट्रोल्ड Urbanisation बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। सेकेंड है शॉर्टेज ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़। अब लोग शहर की तरफ आते जा रहे हैं, यानी कि अनकंट्रोल्ड Urbanisation होता जा रहा है। तो वो लोग रहते कहाँ हैं एक्चुअली? वो लोग झोपड़ियाँ बनाते हैं या फिर स्लम वाले इलाके में रहते हैं। तो अब इतने सारे वहाँ लोग हैं, उसकी वजह से वहाँ का जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है वो अच्छे से उन लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज़ नहीं दे पाता है।
वो सारे लोगों को अच्छी फैसिलिटी बिल्कुल नहीं मिलती है, ना अच्छा पानी, ना ड्रेनेज, ना रोड, ना ट्रांसपोर्टेशन, ना कम्युनिकेशन, ना टॉयलेट्स, ना एजुकेशन, स्कूल, कुछ भी अच्छे से नहीं मिलता है, जिसकी वजह से उनका हेल्थ ख़राब होता है। तो ज़्यादा migration करने की वजह से क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ की शॉर्टेज हो जाती है। थर्ड है प्रॉब्लम ऑफ इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन। अब देखिए वो लोग कहाँ रहते हैं, झोपड़िया में रहते हैं, स्लम वाले इलाकों में रहते हैं, जहाँ पर टॉयलेट्स की तो कोई फैसिलिटी नहीं होती है। वो लोग खुद से घर बना लेते हैं ऐसे ही कुछ भी छोटा सा, और वहाँ पे रहते हैं। तो वहाँ पर वो लोग टॉयलेट्स कैसे बनाएंगे? तो ना वहाँ पे टॉयलेट्स है, ना वहाँ पर कोई ड्रेनेज की फैसिलिटी है। तो अब वहाँ पे ना टॉयलेट है ना ड्रेनेज फैसिलिटी है, तो कहाँ से वो वेस्ट रिमूव किया जाएगा, कहाँ से? ऐसा कोई सिस्टम होता ही नहीं है। अब वो सब लिक्विड वेस्ट रिमूव नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन बढ़ रहा है। और ये मोस्टली किन किन सिटीज़ में हो रहा है, देखिए अहमदाबाद, अंकलेश्वर, सूरत, मुंबई, कोलकाता, दिल्ली, इन सारे शहरों में। इसके अलावा लोग बढ़ते जा रहे हैं और उनके पास खुद की गाड़ियाँ नहीं होती है, तो वो लोग कुछ अल्टरनेटिव यूज़ करते हैं, यानी कि उनके पास गाड़ी नहीं है तो उसकी जगह वो लोग कुछ और यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से एयर पॉल्यूशन होता है। खास करके ये प्रॉब्लम अहमदाबाद में है। फोर्थ नेगेटिव इफेक्ट है सोशल इविल्स। जो लोग गांव से शहर की तरफ आते हैं ये सोच के कि हम शहर में जाके बहुत सारा पैसा कमाएंगे, और जब उनको ऐसा कोई जॉब यहाँ पर नहीं मिलता है या फिर जिस हिसाब का लाइफस्टाइल उन्होंने अपने मन में बिठाया था वैसा लाइफस्टाइल वो लोग नहीं जी पाते हैं, तो वो लोग चोरी डकैती ये सब करने लगते हैं। तो यही थे हमारे migration के नेगेटिव इफ़ेक्ट्स। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के तरफ, जिसका नाम है Urbanisation. Urbanisation बहुत अच्छा टॉपिक है। अब देखिए Urbanisation का जनरली मैं आपको मीनिंग बता दूं तो जब लोग गांव से शहर की तरफ आने लगते हैं, यानी कि रूरल एरिया से अर्बन एरिया में आने लगते हैं, तो शहर की पॉपुलेशन बढ़ जाती है, उसको कहते हैं हम Urbanisation. अब आपको पता है कि Urbanisation होता क्यों है। Urbanisation होता है इकोनॉमिक डेवलपमेंट की वजह से, क्योंकि डे बाय डे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ बढ़ती जा रही है, बहुत अच्छे अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ आते जा रहे हैं, तो लोग कहाँ पे शिफ्ट होने लग रहे हैं, शहरों की तरफ। तो Urbanisation किसकी वजह से होता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की वजह से होता है। अब देखते हैं मीनिंग ऑफ Urbanisation. जो मैंने आपको बताया, the migration of people from rural areas to urban areas is known as urbanisation. यानी कि जब लोग गांव की तरफ से शहर की तरफ आने लगते हैं तो उसको कहते हैं Urbanisation. अब यहाँ पर नीचे दिया हुआ है डेफिनेशन, पर आप कंफ्यूज मत होना, ये Urbanisation का डेफिनेशन नहीं है, ये डेफिनेशन है टाउन और सिटी। आप कैसे पहचानोगे कि कोई एरिया शहर है या गांव है, टाउन है या गांव है, कैसे पहचानोगे? इसीलिए यहाँ पर दो डेफिनेशन दिए हुए हैं। पहला, all those areas which are planned, managed by municipality, corporation, cantonment board और notified town area committee is called town और सिटी। वो सारे एरियाज जिन्हें plan as well as manage कौन करता है, म्यूनिसिपालिटी या फिर कॉरपोरेशन या फिर कंटोनमेंट बोर्ड वाले या फिर नोटिफाइड टाउन एरिया कमेटी वाले, तो उन सब एरियाज को हम कहेंगे सिटी या फिर टाउन। अब देखिए सेकंड वाला डेफिनेशन, तो जो एरियाज के अंदर 5000 या उससे ज़्यादा लोग रहते हैं या फिर वहाँ के 75% पॉपुलेशन या उससे ज़्यादा एग्रीकल्चर के अलावा कुछ और कर रही है, या फिर वहाँ की पॉपुलेशन की डेंसिटी 400 या फिर 400 से ज़्यादा स्क्वायर किलोमीटर की है, तब उस एरिया को हम सिटी या फिर टाउन कहेंगे। जो भी एरियाज इन तीनों बातों को पूरा करते हैं उन्हें हम सिटी या टाउन कहेंगे। जब ब्रिटिश हमारे इंडिया में रूल कर रहे थे तब इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत स्लो था, इंडस्ट्रीज़ के तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जा रहा था। लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद इंडियन गवर्नमेंट कुछ ऐसे ऐसे पॉलिसीज़ बनाने लगी जिसकी वजह से इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा इंकरेज हुआ और 1991 के बाद तो कहना ही नहीं है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत बढ़ गया, इंडस्ट्रीज़ बहुत सारे बन गए। इंडस्ट्रियलाइजेशन के अलावा सर्विस सेक्टर भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया, उसी की वजह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बढ़ा और Urbanisation भी बढ़ा। अब हम देखते हैं थ्री टाइप्स ऑफ Urbanisation. सबसे फर्स्ट, टाउन्स एंड सिटीज़ में क्या होता है, बर्थ रेट बहुत ज़्यादा हाई होता है लेकिन डेथ रेट बहुत ज़्यादा कम होता है क्योंकि वहाँ की मेडिकल फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी होती है, इसीलिए अर्बन पॉपुलेशन बहुत जल्दी जल्दी बढ़ रहा है, उसको हम कहते हैं natural population growth. Second, second आपने पीछे टाउन एंड सिटी का डेफिनेशन पढ़ा, तो उस डेफिनेशन की वजह से क्या हुआ, बहुत सारे रूरल एरियाज भी अपने आप को शहर समझने लगे क्योंकि जो जो उस डेफिनेशन में था वो सारी बातें इन लोगों में भी थी, तो इन लोगों ने अपने आप को शहर ही समझ लिया। तो अब वो शहर बन गए हैं यानी कि अर्बन एरिया बन गए हैं, तो वहाँ की पॉपुलेशन भी बढ़ेगी, तो हम यही कहेंगे कि भाई अर्बन पॉपुलेशन बढ़ रहा है।
थर्ड, बहुत सारे लोग गांव से शहर की तरफ आने लगे, जिसकी वजह से अर्बन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया। आप यहाँ पर एक टेबल देख लीजिए कि किस तरह से अर्बन पॉपुलेशन बढ़ता ही जा रहा है। 1961 में सिर्फ 17.97 था, लेकिन 2011 में 31.16 हो गया। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इफ़ेक्ट्स ऑफ Urbanisation हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, तो आप उसे मिस मत कीजिएगा। उस वीडियो के आने तक बाय बाय, टाटा, आओ जो।